आप सब को जय मसी की Bible Stories हिंदी YouTube चैनल पर आप सब का स्वागत है आज मैं आपको निर्दे सेवक की कहानी की बारे में बताने वाली हूँ जिसका वर्णन आपको मति के सू समचार और उसके 18 अध्याय के 21 से 35 वचन में देखने को मिल जाएगा उससे पहले प्रियो कि हम वीडियो को शुरू करें आप हमारे Bible Stories हिंदी YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा तो आएए प्रियो हम वीडियो को शुरू करते हैं यह उससे में की बात है जब प्रभु येशु मसी अपने चेलों से बाते कर रहे थे और उन्हें उनके सवालों के जवाब दे रहे थे क्योंकि प्रभु येशु मसी के चेलों के मन में बहुत सारे सवाल थे तब पत्रस ने भी प्रभू येश्य मसी की पास आकर उससे एक सवाल पूचा और कहा कि हे प्रभू यदि मेरा भाई अपरात करता रहे तो मैं उसे कितनी बार शमा करूं? क्या साथ बार तक? तब प्रभू येश्य मसी ने उससे कहा मैं तुझसे यह नहीं कहता कि साथ बार तक वरन साथ बार के सत्तर गुने तक? प्रियो, पत्रस ने जब यह सवाल किया कि उसे अपने भाई को कितनी बार शमा करना है तब उसने अपने प्रश्ने में यह भी पूचा कि क्या साथ बार तक? यहाँ पर हमें यह समझना है प्रियो कि अंक साथ पुरुनता को दर्शाता है इसके साथ ही पत्रस ने यह भी सोचा कि यदि वह यह कहेगा कि क्या साथ बार तक तो वह प्रभु येशु मस्य को बता सकेगा कि वह अपने भाई के प्रती जादा ही अनुगरे जता रहा है कहने का मतलब यह है कि पत्रस प्रभु येशु मस्य के मुख से अपनी प्रशंसा सुनना चाहता था क्योंकि जब आप इसी अध्याय के एक वचन को पढ़ोगे तो आप आओगे कि चेले प्रभु येशु मस्य के पास यह जानने के लिए आये थे कि स्वर्गिक के राज्य में बड़ा कौन है और जब आप चेलो के भारे में और अधिक जानोगी तो आपको पता चलेगा कि चेलो में हमेशा यह होड रहती थी कि सबसे अच्छा चेला कौन सा है इसलिए प्रियो पतरस जो की बड़ बोला व्यक्ति था उसने कई बार चेलो के सामने प्रभु से यह जानने का प्रियास किया कि प्रभु का सबसे प्रियचेला कौन सा है इसलिए वह प्रभु के अंतिन समय में उससे कहता है कि प्रभु मैं तेरे साथ मरने वरन क्रूज पर चड़ने के लिए भी तैयार हूँ और उसके जवाब में प्रभु ने उससे क्या कहा वो हम सब जानते हैं इस घटना में पतरस के सवाल का जवाब प्रभु येशु मसी ने उसकी सोच से परे दिया प्रभु ने उससे कहा कि साथ बार नहीं वरन साथ बार के सत्तर गुने तक यहाँ प्रभु येशु मसी यह नहीं कह रहे थे कि हमें अपने भाई को 490 बार शमा करना चाहिए बलकि प्रभु येशु मसी का ऐसा कहना अज सीमिस शमा का प्रतिकात्मक तरीका था प्रभु येशु मसी पतरस को यह बताना चाहा रहे थे कि शमा का कोई दायरा नहीं है कोई सीमा नहीं है और कोई मापदंड नहीं है हमें अपने भाई को हमेशा शमा करना चाहिए इसके बाद प्रियो प्रभु येश्य मसी ने एक द्रिस्टांत के माध्यम सिच्छे लुख बताया कि स्वर्क का राज्य उस राजक के समान है जिसने अपने दासों से लिखा लेना चाहा जब वह लेखा लेने लगा तो एक जन उसके सामने लाया गया जो 10,000 तोड़े का करज़दार था लेकिन चुकाने के लिए उसके पास कुछ भी नहीं था तो उसके स्वामी ने कहा कि इसको और इसके पत्नी को तधा इसके बाल बच्चों को और जो कुछ इसका है वह सब कुछ बेच दिया जाए और कर्ज चुकाया जाए इस पर उस सेवक ने अपने स्वामी के पैरों पर गिर कर उसे प्रणाम किया और कहा कि हे स्वामी दिरसधर मैं सब कुछ भर दूँगा तब उसके स्वामी ने तरस खा कर उसे छोड़ देने का और उसके सारे कर्ज को शमा करने का आदेश दिया जब वह सेवक बाहर निकला तो उसके संगी दासों में से एक उसको मिला जो उसकी 200 दिनार का कर्ज़दार था उसने अपने उस दास का गला पकड़ कर उसे दबाया और कहा कि जो कुछ तुझ पर कर्ज है उसे बहर दे इस पर उसके संगी दास ने गिर कर उसे विनिती की कि धीरस धर मैं सब कुछ भर दूँगा परन्तु वह नहीं माना और उसने उसे बंदी गरह में डलवा दिया कि जब तक वह कर्ज ना भरे तब तक वह वहीं रहे उसके साथ कि सेवक यह सब कुछ देख कर बहुत उदास हुए और उन्होंने जाकर स्वामी को पूरा हाल बता दिया तब उसके स्वामी ने उसको बुला कर उससे कहा हे दूस्ट दास तुने जो मुझे से विनिती की तो मैंने तो तेरा पूरा कर्ज शमा कर दिया था इसलिए जैसे मैंने तुझ पर दया की थी क्या तुझे भी अपने संगित दास पर दया नहीं करने चाही थी तब उसके स्वामी ने क्रोध में आकर उस दास को दर्ण देने वालों के हाथ में सौप दिया कि जब तक वह पूरा पूरा कर्ज ना भर दे तब तक वह उनके हाथ में रहे इस द्रिश्टांद के अंत में प्रभु यह कहते हैं कि इसे प्रकार यदि तुम में से हर एक अपने भाई को मन से शमा ना करेगा तो मेरा पिता जो सुवर्ग में है तुम से भी वैसा ही करेगा प्रियो अब हम इस द्रिश्टांद के अर्थ को समझते हैं प्रभु येश्व मसी का यह द्रिश्टांद परमेश्व की दया, शमा और प्रेम को तथा मनुश्यों के कठोर स्वभाव को प्रगट करता है परमेश्वर ने हमारे पाप जो बहुत थे उन्हें प्रभु येश्व मसी में पूनर रूप से शमा किया प्रियो, परमेश्वर ने हमारे पापों के अनुसार हमें बदला नहीं दिया इस दिस्टांथ में प्रभु बताते हैं कि जब एक राजा अपने दासों से लिखा लेने लगा तब एक जन को उसके पास लाया गया, जो उसके 10,000 तोडों का कर्ज़दार था उस समय में एक तोड़े का मुल्य लगभग 30 किलो चांदी की बराबर होता था जिसका मुल्य आज लगभग 16 लाक रुपय की बराबर होगा जिसके अनुसार 10,000 तोडों का मुल्य करिब 16 अरब रुपय की बराबर होगा अर्थात असी मित्राशी जो उस दास की शमा की गई वही दूसरी ओर हम देखते हैं कि उसके दास का संगी दास जो उसके 200 दिनार का अर्थात लगभग 70,000 रुपियों का कर्जदार था जब वहे उसे मिला तो वहे उसका गला घोट कर उसे कर्ज वापस मागने लगा उसे बंदिगरह में डलवा दिया प्रियों उससे में कर्ज ना चुकानी की स्थी में अधोर दंड दिया जाता था कर्ज देने वालों का यह अधिकार होता था कि कर्ज लेने वाले व्यक्ति और उसके संपूर्ण परिवार से वहेश्रम लेकर अपने कर्ज का भुकतान करा ले या फिर उसकी चल अचल संपत्ति की निलामी कर अपना हरजाना पूरा करे या फिर उसे कैद में डलवा दे और उसके संबंधियों से जमानत लेकर पैसे वसू ले प्रियो इस दिश्चांत में हम देखते हैं वह दास जिस पर अर्बो रुपियों का कर्ज था जब उसने स्वामी की पैरो पर गिर कर विन्दी की तो स्वामी ने अपनी बड़ी दया में होकर उसके सारे कर्ज को माव कर दिया था अब स्वामी चाता था कि जैसे उसका कर्ज माफ कर दिया गया है वैसे वह भी उनका भी कर्ज माफ करे जिसको उसने रुपे कर्ज से दिये हैं पर उसने ऐसा नहीं किया वह अपने संगीता से बुरा बरताफ करता और यही नहीं प्रियो वह उसे बंदी ग्रह में भी डलवा दिता है प्रियो हम भी अपने जीवन में यही करते हैं हम परमेश्र की शमा के अभिलाशी हैं हम चाहते हैं कि परमेश्र हमारे सारे गुनाह माफ कर दे लेकिन यदि कोई हमारे विरुद अपराद करता है तो हम उसे शमा नहीं कर पाते हैं प्रियो पापो को दंड हमें मिलना था वह प्रभु येशु मसी ने स्वयम सहकर हमें दंड से मुक्त कर दिया है परमेश्वर ने हम पर दया की क्योंकि वह जानते थे कि हमारे पापो की शमा के लिए अब कोई बलिदान बाकी नहीं रहा हम पापो की शमा अरजित करने में असमर्थ थे तब परमेश्वर ने स्वयर अपने बेटे एकलोते बेटे को हमारे पापो की शमा के लिए बलिदान कर दिया उसने अपनी दया और शमा का अनोखा उधरन प्रस्तूत किया ठीक उसी तरह जिस प्रकारिस द्रिस्टांत में पहले दास ने राजा से अर्बो रुपे उधा ले रखी थे जब राजा ने उससे इन रुपे का हिसाब किताब मागा तो वह दास राजा के क्रोद और दंड से बचने के लिए राजा से दया की भीक मागने लगता है और वह राजा के पैरों में गिर जाता है और राजा भी उसकी हालत देख कर समझ जाते हैं कि वह कर्ज चुका पाने में असमर्थ है इसलिए राजा उस पर तरस खाता है और उसे दन दिये बेगैर उसका करज शमा कर देता है अब आप कलपना कीजी प्रियो कि इस दास की खुशी कितनी बड़ी होगी जिसका इतना बड़ा करज माफ कर दिया गया हो उसके सारी चिंताइं दूर हो गई होगी अब उसे राजा को एक रुपे भी नहीं लुटाना है जब वह राजा के दरबार से बाहर आता है तो उसे उसका संगित दास मिलता है और उसे याद आता है कि उसके उस दास ने उससे 200 दिनार उधार लिये है और उसे अभी तक नहीं लुटाया है वह राजा की असी में दया को भूल जाता है और वह भूल जाता है कि राजा ने उसके अंगिनत रुपियों का कर्ज माफ कर दिया है और वह अपने उस दास के साथ निर्देयता पुरुवक वहवार करता है यही नहीं प्रियो, वहे उसके गिड़गडाने पर भी धिहान नहीं देता और उसे कर्ज भरने के लिए कहता है प्रियो, ठीक इसी तरह से हम भी अपना पस्चता भी मन लेकर प्रभू येश्यमस्य के पास आते हैं और यह स्विकार करते हैं कि पापों की शमा अरजित करने में हम पूरी तरह असमर्थ हैं हमें उद्धार केवल येश्यमस्य से ही मिल सकता है तब वहे हमें पाप के बोच से पूरी तरह से अजाद कर देता है वहे इस शमा के बदले में हमसे धन तोलत नहीं मागता बल्कि वह हमसे बदली में सिर्फ इतनी अपक्षा करता है कि जिस तरह से हमारे अप्राज शमा किये गए हैं हम भी उसी तरह दूसरों की अप्राज शमा करें हम परमिश्र के दया के योगे नहीं थे फिर भी उसने हम पर दया किया है धरन के लिए माल लीजिए अगर दो भाईयों में आपस में जगड़ा हो जाए और वह जगड़ा इतना बड़ा हो कि वे दोनों एक दूसरों को माफ भी करना नहीं चाह रहे हो तब वह यह कहते हैं कि मेरा भाई मेरी शमा के लायक नहीं है मैं उसे माफ नहीं कर सकता प्रियों ऐसा बोलने से पहले उस भाई को परमिश्र की और नजरे उठाकर यह दिखना चाहिए कि मैं परमिश्र की शमा के लायक हूँ या नहीं तो वह भाई अपने आपको अयोग पाएगा लेकिन फिर परमिश्र उस भाई को वह क्रूस दिखाएगा जिससे प्रभु येश्य मसी सारी दुन्या के पाप को लेकर टंगा हुआ था जो यह प्रगट करता है कि परमिश्र ने हमें प्रभु येश्य मसी में पाप की हर बोच से आजाद कर दिया है प्रियों हम भी परमिश्र की शमा के योगे नहीं थे लेकिन फिर भी हम पर दया हुई और प्रभु येश्यमसी ने अपनी प्रात्ना में भी हमें यह सिखाया है कि जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को शमा किया है वैसे ही तू भी हमारे अपराधों को शमा कर जिसका मतलब यह है कि पहले हमें आपस में एक दूसरे को शमा करना है तब परमेश्वर से शमा की अपेक्षा करना है यदि हम परमेश्वर से दया और शमा की अपेक्षा करते हैं लेकिन अपने भाई को शमा नहीं करते तो परमेश्वर नियाय की दिन हम पर भी दया नहीं करेगा क्योंकि याकुब दो अध्याय और उसके तेरा वचन में लिखा है कि जिसने दया नहीं की उसका नियाय बीना दया के होगा हम एक बात हमेशे ध्यान रखे प्रियो कि जैसा वहवार हम इस संसार में दूसरे मनोश्यों के साथ करते हैं उसका भी लिखा हमें एक दिन परमिश्र को देना है इफीसियो की पतरी चार अध्या के 32 वचन में लिखा हुआ है कि एक दूसरे पर क्रिपालू और करुणा मैं हूँ और जैसे परमिश्र ने मसी में तुमारे अप्राज शमा किये हैं वैसे ही तुम भी एक दूसरे के अप्राज शमा करो हाँ प्रियो परमिश्र का वचन बार बार हमें प्रोटसाहित करता है कि हम लोगों को शमा करें हमारे विरुद चाहे किसी ने भी कितना ही बड़ा अप्राज क्यों न किया हूँ प्रभू हमसे कहते हैं कि हम उन्हें शमा करें प्रियो एक बाद हम हमेशा याद रखें कि शमा परमिश्र में हमारे विश्वास और एक दूसरे के प्रती हमारे प्रेम का आधार है जब हम मसी में आते हैं और प्रभू येश्य मसी पर विश्वास रखते हैं तो प्रभु येश्य मस्य के द्वारा हमारे सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। बाइबल हमको यह बताती है कि वह हमारे पापों को अपनी पीट की पीछे फेग देता है। वह फिर कभी हमारे अपराधों को अस्मरण नहीं रखता। वह हम पर दया करके हमें एक नई शुरुवात करने का मौका देता है। जब हमारा परमेश हमारे पापों और अपराधों को अस्मरण नहीं रखता। तो फिर क्यों हम अपने साथ रहने वाले उन लोगों के पाप या अपराध स्मरण रखते हैं जो उन्होंने हमारे वरूत किये हैं। जैसे परमेश हमारे पापों को अपने पीट की पीछे फेक देता और फिर उन्हें स्वरण नहीं करता हमें भी अपने भाईयों के साथ ऐसा ही करना चाहिए। अंत में मैं आप से बस इतना कहना चाहूंगी कि एक दिन हमें परमेश के नियाए सिहासन के सामने खड़ा होना है और अपना हिसाब उसे देना है। उस दिन यदि हम प्रभु परमेशर की शमा पाना चाहते हैं तो हमें आज अपने अपराधियों को शमा करना जरूरी है। प्रभु की इस बात को हमेशे याद रखें जो उन्होंने कही थी कि यदि तुम मेंसे हर एक अपने भाई को मन से शमा ना करेगा तो मेरा पिता जो स्वर्ग में हैं तुमसे भी वैसा ही करेगा। हाँ प्रियों आपको अपने भाई को मन से शमा करना है और उसने आपके प्रती जो भी अपरात किया है उसे आपको भूल जाना है। नहीं तो आपका अंजाम भी उस सेवक के जैसा होगा जिसके अर्बो रूपे की कर्ज को तो माफ कर दिया गया था। लेकिन उसने अपने संगी दास के थोड़े से कर्ज को माफ नहीं किया और इसका परियनाम यह हुआ की वह दंड दिने वालों की हाथ में सौपा गया। यदि हम यह चाहते हैं कि हमारा अंजाम उस निर्दे सेवक के समा ना हूँ तो आज ही उस हर एक वक्ति को अपने मन से शमा करे जिन्होंने आपको दुख दिया हो या तना दी हो या फिर आपके प्रति किसी भी प्रकार का अपरात क्यों ना किया हो। आशा करती हूँ प्रियो निर्दे सेवक के द्रिश्टांत का संशप्त विवरन आपके लिए आशिश्मय रहा होगा। अगली वीडियो में एक नए विशे के साथ आप सबसे फिर मुलकात होगी तब तक के लिए आप सबको जय मसी किये। झाल